Hello everyone, this is Meenakshi Rana. In this video, I am going to explain you Civics Chapter 6 Rural Administration. So let's start. There are more than 6 lakh villages in India, taking care of their needs for water, electricity. India में सिक्स लाख से भी ज़्यादा गाँव हैं। उनकी वाटर, इलेक्ट्रिसिटी और रोड आदि की ज़रूरतों को पूरा करना कोई आसान काम नहीं है। इसके अलावा लैंड रिकॉर्ड्स को मेंटेन करना पड़ता है और आपसी विवादों को भी निपटाने की नीड होती है। इन सब की व्यवस्था के लिए गाँव में रूरल एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स होते हैं। इस चैप्टर में हम दो ऑफिसर्स के बारे में पढ़ेंगे। Firstly we will discuss about a quarrel in the village. गाँव में झगड़ा। Mohan is a farmer. His family owns a small agricultural field which they have been farming for many years. Mohan एक किसान है। उसकी फैमिली के पास खेती करने के लिए थोड़ी सी ज़मीन है जिस पर वह कई सालों से खेती कर रहा है। उसके खेत के पास ही रघु का खेत है। दोनों के खेत एक छोटी सी मेड़ से अलग होते हैं। One morning Mohan noticed that Raghu had shifted the bund by a few feet. By doing so, he had managed to take over some of Mohan's land and increase the size of his own field. एक दिन मॉर्निंग में मोहन ने देखा कि रघु ने मेड़ को थोड़ा आगे बढ़ा लिया था। ऐसा करके उसने मोहन की कुछ ज़मीन अपने खेत में मिला ली थी और अपने खेत का साइज इंक्रीज कर लिया। Mohan was angry but also a little frightened. Raghu's family owned many fields and besides his uncle was also the sarpanch of the village. Mohan को बहुत गुस्सा आया, बट वह थोड़ा डरा हुआ भी था क्योंकि रघु के पास बहुत सारे खेत थे और इसके अलावा उसके अंकल गांव के सरपंच भी थे। फिर भी मोहन ने हिम्मत जुटाई और रघु के घर पहुंच गया। A heated argument followed. Raghu refused to accept that he had moved the bund. दोनों के बीच आर्ग्यूमेंट होने लगा। रघु ने तो मानने से ही इनकार कर दिया कि उसने मेड़ को आगे बढ़ाया था। थोड़ी देर में झगड़ा स्टार्ट हो गया। रघु ने अपने एक मजदूर को बुला लिया और दोनों मिलकर मोहन पर चिल्लाने लगे। फिर उन्होंने मोहन को मारना स्टार्ट कर दिया। झगड़ा सुनकर पड़ोसी भी आ गए। उन्होंने देखा कि मोहन की पिटाई हो रही थी। उन लोगों ने मोहन को बचाया। He was badly hurt on his head and hand. He was given first aid by one of his neighbours.
मोहन के सिर पर और हाथ में बहुत चोट आई थी। एक पड़ोसी ने उसको फर्स्ट एड दी। मोहन का एक फ्रेंड जो गांव के पोस्ट ऑफिस में काम करता था, उसने सजेशन दिया कि पुलिस स्टेशन जाकर रिपोर्ट करनी चाहिए। लेकिन कुछ लोग इसके खिलाफ थे क्योंकि उनको लगता था कि बहुत सारा पैसा वेस्ट हो जाएगा और नतीजा कुछ नहीं निकलेगा। कुछ लोगों ने कहा कि रघु के फैमिली वाले तो पहले ही पुलिस स्टेशन पहुंच चुके होंगे। After much discussion, it was decided that Mohan would go to the police station along with the some of the neighbours who had seen the incident. काफ़ी डिस्कशन के बाद यह डिसाइड हुआ कि जिन पड़ोसियों के सामने यह घटना हुई थी, मोहन उनको लेकर पुलिस स्टेशन जाएगा। Area of the police station. On the way to the police station, one of the neighbours asked, Why don't we spend some more money and go to the main police station in the town? Police station जाते हुए रास्ते में एक पड़ोसी ने पूछा, क्यों न हम थोड़ा और पैसा खर्च करके शहर के मेन पुलिस स्टेशन चलें। मोहन ने समझाया कि बात पैसे की नहीं है, हम इसी पुलिस स्टेशन में अपना केस रजिस्टर करवा सकते हैं क्योंकि हमारा गांव इसी पुलिस स्टेशन की एरिया में आता है। Every police station has an area that comes under its control. प्रत्येक पुलिस स्टेशन का एक कार्य क्षेत्र होता है जो उसके नियंत्रण में रहता है। लोग उस एरिया में हुई चोरी, दुर्घटना, मारपीट, झगड़े आदि की रिपोर्ट उसी पुलिस स्टेशन में लिखवा सकते हैं। यह वहाँ की पुलिस की रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वह लोगों से केस के बारे में पूछताछ करे और एक्शन ले। The work at the police station. When they reached the police station, Mohan went to the person in charge, station house officer or SHO, and told him what had happened. जब सब लोग पुलिस स्टेशन पहुंचे तो मोहन थानेदार के पास गया और उसे पूरा इंसिडेंट बताया। उसने यह भी बताया कि वह अपनी कंप्लेंट रिटर्न में देना चाहता है। थानेदार ने बड़ी रूडली कहा कि उसके पास छोटी-छोटी शिकायतों की जांच पड़ताल का टाइम नहीं है। मोहन ने अपने घाव भी दिखाए, लेकिन थानेदार ने उस पर बिलीव नहीं किया। Mohan was puzzled and did not know what to do. He was not sure why his complaint was not being recorded.
मोहन हैरान था और वह नहीं जानता था कि क्या करे। वह श्योर नहीं था कि क्यों उसकी कंप्लेंट रिकॉर्ड नहीं की जा रही। मोहन बाहर गया और अपने पड़ोसियों को बुलाकर अंदर ऑफिस में ले आया। पड़ोसियों ने थानेदार को बताया कि मोहन को उनकी आँखों के सामने पीटा गया है। अगर वे उसे न बचाते तो उसे ज़्यादा चोट आ सकती थी। उन्होंने केस को रजिस्टर करने पर जोर दिया। फाइनली ऑफिसर एग्री हो गया रिपोर्ट लिखने के लिए। उसने मोहन को कंप्लेंट लिखने के लिए बोला। थानेदार ने कहा कि नेक्स्ट डे एक कांस्टेबल इन्वेस्टिगेशन के लिए उनके यहाँ पहुँचेगा। Maintenance of land records. You saw that Mohan and Raghu were arguing heatedly whether the common boundary of their fields had been shifted. आपने पढ़ा है कि मोहन और रघु में खेत की बाउंड्री को लेकर झगड़ा हो गया था। क्या ऐसा कोई तरीका नहीं था जिससे वे अपना मामला शांतिपूर्वक सुलझा लेते? क्या कोई ऐसे रिकॉर्ड्स होते हैं जिनसे यह पता चल जाए कि गांव में किसके पास कौन सी लैंड है? Let us find out how this is done. Measuring land and keeping land records is the main work of the Patwari. The Patwari is known by different names in different states. In some villages, such officers are called Lekhpal, in others Kanungo or Karmachari or village officer. Land को नापना और उसका रिकॉर्ड रखना पटवारी का मुख्य काम होता है। अलग-अलग स्टेट्स में इनको अलग-अलग नाम से जाना जाता है। कहीं पटवारी, कहीं लेखपाल, कहीं कर्मचारी, कहीं विलेज ऑफिसर तो कहीं कानूनगो कहा जाता है। हम इस ऑफिसर को पटवारी कहते हैं। प्रत्येक पटवारी गांव के एक ग्रुप के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। पटवारी गांव के रिकॉर्ड्स को मेंटेन और अपडेट रखता है। नेक्स्ट पेज पर दिए गए मैप और उसके अकॉर्डिंग बने रजिस्टर की डिटेल्स को देखिए। यह पटवारी द्वारा रखा गया गांव के लोगों की ज़मीन का एक स्मॉल पार्ट है। खसरा कहलाने वाले इस रिकॉर्ड में पटवारी ने नीचे दिए गए ज़मीन के नक्शे के अकॉर्डिंग इंफॉर्मेशन फिल की है। इससे पता चलता है कि ज़मीन का कौन सा हिस्सा किसके नाम है। इस रिकॉर्ड और नक्शे को देखिए तथा मोहन और रघु को ज़मीन से संबंधित सवालों का जवाब दीजिए। The Patwari usually has ways of measuring agricultural fields. In some places a long chain is used.
आमतौर पर पटवारियों के पास खेत नापने के अलग अलग तरीके होते हैं। कई जगहों पर वह एक लंबी चेन का यूज़ करते हैं। ऊपर दी गई स्टोरी में पटवारी मोहन और रघु के खेतों को नापकर यह कंपेयर कर सकता था कि वह मैप से मैच हो रही है या नहीं। अगर वह मैप से मैच नहीं होता तो उसको पता चल जाता कि बाउंड्री को चेंज किया गया है। The Patwari is also responsible for organizing the collection of land revenue from the farmers and providing information to the government about the crops grown in this area. Patwari farmers से लैंड रिवेन्यू भी कलेक्ट करते हैं और सरकार को अपनी एरिया में उगने वाली फसलों के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं। यह काम वह अपने रिकॉर्ड्स के आधार पर करते हैं, इसलिए यह इम्पोर्टेंट है कि वह उनको समय समय पर अपडेट करता रहे। किसान कई बार अपने खेत की फसल को चेंज कर देते हैं, कुछ और उगाने लगते हैं या कोई किसान कहीं पर कुआँ भी खोद लेते हैं। इन सब के बारे में जानकारी रखना गवर्नमेंट के रिवेन्यू डिपार्टमेंट का काम होता है। इस डिपार्टमेंट के सीनियर ऑफिसर पटवारी के काम का सुपरवाइज करते हैं। All states in India are divided into districts. For managing matters relating to land, these districts are further subdivided. India में सभी स्टेट्स डिस्ट्रिक्ट्स में डिवाइड होती हैं। लैंड से रिलेटेड सभी मैटर्स को मैनेज करने के लिए इन डिस्ट्रिक्ट को और भी छोटे छोटे खंडों में डिवाइड किया गया है। इन खंडों को कई नामों से जाना जाता है, जैसे तहसील, तालुका एक्सेट्रा। इनका हेड डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होता है और इसके नीचे होते हैं रिवेन्यू ऑफिसर्स, जिन्हें तहसीलदार भी कहते हैं। उन्हें विभिन्न मामलों को निपटाना होता है और वे पटवारी के काम का निरीक्षण भी करते हैं। वे सुनिश्चित करते हैं कि रिकॉर्ड सही ढंग से रखे जाएं तथा कर भी कलेक्ट करते रहें। वे यह भी देखते हैं कि किसानों को अपने रिकॉर्ड्स की कॉपी इजीली मिल जाए और स्टूडेंट्स को ज़रूरत पड़ने पर कास्ट सर्टिफिकेट आदि भी इजीली प्राप्त हो सकें। तहसीलदार के ऑफिस में लैंड से रिलेटेड मैटर्स भी सुने जाते हैं। Farmers often require a copy of their land record together with a map as shown in the previous illustration. They have a right to this information. They may have to pay a small fee for this.
किसानों को अक्सर अपने खेत के मैप और रिकॉर्ड की नीड होती है। इसके लिए उनको कुछ फीस देनी पड़ती है। किसानों को इसकी कॉपी लेने का राइट होता है। हालाँकि कई बार उनको ये रिकॉर्ड इजीली नहीं मिलते। लोगों को इसको हासिल करने में कई मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। कई स्टेट्स में ये सारे रिकॉर्ड कंप्यूटर में डालकर पंचायत के ऑफिस में रख दिए गए हैं ताकि वे आसानी से लोगों को अवेलेबल हो सकें और न्यू इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग नियमित रूप से अपडेट होते रहें। आपको क्या लगता है कि किसानों को इस रिकॉर्ड की ज़रूरत कब पड़ती होगी? नीचे दी गई कंडीशंस को पढ़िए और उन मामलों को पहचानिए जिनमें ज़मीन के रिकॉर्ड अनिवार्य होते हैं और यह भी बताइए कि ये किस लिए ज़रूरी हैं। फर्स्ट पॉइंट इज़, एक किसान दूसरे किसान से ज़मीन खरीदना चाहता है। एक किसान अपनी फसल दूसरे को बेचना चाहता है। एक किसान को अपनी ज़मीन में कुआँ खोदने के लिए बैंक से कर्ज चाहिए। एक किसान अपने खेतों के लिए खाद खरीदना चाहता है। लास्ट पॉइंट इज, किसान अपनी ज़मीन अपने बेटे और बेटियों में बांटना चाहता है। Now I am going to tell you about a daughter's wish. Father inherited our house from his father and everyone says he will leave it to brother. But what about me and my mother? एक बेटी अपने पापा से कहती है कि पापा का यह घर अपने पापा से मिला है और मेरे भाई को यह घर मेरे पापा से मिल जाएगा। बट मैं और मेरी माँ, हमारा क्या? हमें कौन सा घर मिलेगा? हमें भी अपना घर चाहिए। वो कहती है, I want a place of my own, not dowry. Now we will discuss about a new law. एक नया कानून, Hindu Succession Amendment Act 2005। Often when we think of farmers who own land, we think of men. Women are seen as people who work on the fields. जब हम उन किसानों के बारे में सोचते हैं जिनके पास अपनी लैंड है, तो आमतौर पर हमारे ध्यान में पुरुष ही आते हैं। महिलाओं की इमेज खेतों में काम करने की मानी जाती है। उनकी अपनी एग्रीकल्चरल लैंड नहीं होती। अभी तक कई स्टेट्स में हिंदू वीमन को फैमिली की एग्रीकल्चरल लैंड में हिस्सा नहीं मिलता था। फादर की डेथ के बाद लैंड को सिर्फ बेटों में इक्वली डिवाइड कर दिया जाता था। Recently, the law was changed. In the new law, sons, daughters and their mothers in Hindu families can get an equal share in the land.
2005 में यह कानून चेंज किया गया। न्यू लॉ के अकॉर्डिंग हिंदू फैमिलीज में बेटों, बेटियों और उनकी माँ को ज़मीन में बराबर हिस्सा मिलने लगा। यह कानून सभी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में लागू हुआ। This law will benefit a large number of women. For example, Sudha is the eldest daughter of an agricultural family. इस कानून से बड़ी संख्या में औरतों को फायदा होगा। फॉर एग्जाम्पल, सुधा एक एग्रीकल्चरल फैमिली की सबसे बड़ी बेटी है। वह मैरिड है और पास के गांव में रहती है। अपने फादर की डेथ के बाद वह अक्सर खेती के काम में माँ की हेल्प करने आती है। उसकी माँ ने पटवारी से कहा कि ज़मीन पर उसका और उसके सारे बच्चों का नाम रिकॉर्ड में आ जाए। Look at the last para of this chapter. Sudha's mother confidently organizes the farming with the help of the younger brother and sister. Sudha की माँ कॉन्फिडेंटली छोटे बेटे और बेटी की हेल्प से खेती का काम संभालती है। सुधा भी इसी के साथ खुशी-खुशी अपनी लाइफ व्यतीत कर रही है कि ज़रूरत पड़ने पर वह अपने हिस्से की ज़मीन से काम चला सकती है।
So students, that was your all chapter. I hope you have understood very well. If you like this video, please subscribe to my channel and don't forget to press the like button. Thanks for watching. Have a good day.